सुर्य की किरन धर्ती पर रहने वाले सभी जीवों के लिए महत्वपोड़े हैं इसके बिना जीवन की कलपना नहीं की जा सकती इसलिए लोग सुर्य देव को पूछते हैं और सुबा सुबा सुर्य नमस्कार भी करते हैं पूरे देश में कुछ ऐसी जगा है जहां सुर्य भगवान के मंदर भी है ऐसा ही एक अनोका मंदर जैपूर के गलता गेट पर अरावली परवतमाला की पहाड़ी पर स्थत है इस मंदर के बारे में कहा जाता है कि या मंदर अध्यात्मिक एवं दर्सनिय सुर्य दे और सुर्यास्त का बिंदू है जैपूर में सुर्य की पहली किरन इस मंदर पर ही पढ़ती है मंदर में भगवान सुर्य देवता पर ही पहली किरन पढ़ती है उसके बार प्राताकाल सुर्य देव की पूजा की जाती है और शाम की आगरी 90 अंश के किरन भी इसी मंदिर पर पड़ती है इस मंदर में सुर्य भगवान के साथ उनकी पत्नी रेनुका जी का विगरा भी स्थापित है। और दूसरे विगरा में सुर्य देव जूले पर विराजमान है। सूरे भगवान के इस मंदर के महन्त मदनलाश शर्मा बताते हैं कि पहाड़ी पर बने इस सूरे मंदर का निर्मान सत्रा सु इस्वी पुर्व में महरास सवाई जैसिंग के दूद शिराव करपा राम जी के द्वारा बनाया गया था यहां मंदर तीन सो साल पुराना है महरास सवाई जैसे रगुकुल वंच के सूरे वंची थे और भगवान सूरे की पूजा किया करते थे उन्होंने इस मंदर का विशेश रूप से अपनी देखरेग में बनवाया और वहाँ सूरे भगवान की पूजा करने भी आया करते थे सूरे भगवान का मंदिर ये सत्रा सो इसमी के अंदर सवाई जैसिंग राजा के द्वारा उनकी दूथ ते रावकरपर राम जी है उनकी सला के अनुसार कि यह मंदीर बनाई गया था फर बनाए गया HERE जो पाड़ी की एशी उपड़का सिकर है जहां सोरिय वदे होता है तो उसका किरन पहले सोरिय बभवान की जो मंदीर उस पर जाकी गिरती है वहां से फिर उसके बाद में जैसे सूरिय उंचाई के आता है तब पूरे जैपुर सहर के अंदर सूरिय का प्रकास जाता है यह मंदिर तीन सो वर्स पहले जो बना था इसके अंदर जो राया जैसिंग जी थे उन्होंने सूरिय वन्सी होने के कारण जो राम चंद्र भगवान के वंस के थे उनको सूरिय वंसी कहते हैं तो उन्होंने सूरिय भगवान का पहले मंदिर बनाया था फिर उसके बाद में जैपुर के अंदर जो सीटी पहले सो जैपुर का इस्तापन है सूर्य भगवान बारा राशियों के उपर हर महीने ब्रमन करते हैं जो अपने ग्रों के अंदर बारा राशियां उसमें मुख्य रूप से जो मकर राशी होती है वो जनवरी के मेने में आती है उस समय सूर्य का बहुत बड़ा प्रभाव रहता है